नमस्कार, इन खबर में आपका स्वागत है। कानपुर के चौबेपुर थाना क्षेत्र के गांव बिकरू में आठ पुलिसकर्मियों को मौत की नींद सुलाने वाला गैंगस्टर Vikas Dubey Faridabad में पुलिस को कुछ इस अंदाज में चकमा दिया। वीडियो देखिए। जैसा कि आपने वीडियो में देखा कि किस तरीके से वो सड़क पे खड़ा होकर के इंतज़ार कर रहा है किसी व्हीकल का। दो ऑटो आते हैं, उसको छोड़ देता है, वो तीसरे ऑटो में सवार हो जाता है और वहाँ से निकल जाता है। जैसे ही विकास यहाँ से निकला, उससे पहले वो सीसीटीवी में कैद हो चुका था और उसके निकलते ही पुलिस पहुँची। पुलिस ने वहाँ छानबीन की, सीसीटीवी कैमरा देखा और ये देख कर के पुलिस की आंखें फटी की फटी रह गई कि जिस Vikas Dubey को साढ़े सात हज़ार उत्तर प्रदेश की पुलिस ढूंढ रही है चालीस टीमों में बंट करके, वो तो अभी उन्हें बॉर्डर पर मिला था। यानी कि जिस ऑटो से उसने फरीदाबाद मेन रोड से पकड़ा, उससे वो बॉर्डर पहुंचा। बॉर्डर पहुंचने के बाद संभवतः वो दिल्ली में घुस गया, क्योंकि दिल्ली में वो सरेंडर करने के चक्कर में है। उसी में से एक पुलिसकर्मी ने जब उसके सीसीटीवी में वीडियो और फोटो को देखा तो उसने कहा कि ये तो हमें बॉर्डर पर मिला था, चश्मा लगाए हुए था। यानी कि Vikas Dubey पुलिस के सामने से निकल गया और पुलिस उसे पहचान नहीं सकी। पहले Vikas Dubey बड़खल चौक इलाके में एक छोटे होटल में रुका था। होटल के कर्मचारियों के अनुसार विकास ने अपनी पहचान अंकुर के रूप में बताई थी। पुलिस टीम के होटल पहुंचने से पहले ही विकास वहां से निकल गया था। उसे कुछ सहयोगी वहां पकड़े गए हैं। दिल्ली एनसीआर में छापेमारी चल रही है, लेकिन अभी तक कुछ पता नहीं चल पाया है। दूसरा डेवलपमेंट ये हुआ कि जब पुलिस होटल पहुंची तो वहां पे तीन लोग पकड़े गए हैं, जिनका कि नाम कार्तिकेय उर्फ प्रभात है, अंकुर है और श्रवण। श्रवण अंकुर के पिता बताए जा रहे हैं। इनके पास से पुलिस से लूटी गई पिस्टल भी मिली है और भी असलहे बरामद हुए हैं। तो समझा ये जा रहा है कि ये जो अंकुर और श्रवण है वो Vikas Dubey के रिश्तेदार हैं। उन्होंने फरीदाबाद में उनकी मदद की थी। आ, और कौन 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 मदद कर रहे थे ये पुलिस पता लगाने में जुटी है। लेकिन पुलिस के सामने सबसे बड़ा सवाल ये है कि कैसे Vikas Dubey को गिरफ्तार किया जाए, क्योंकि यदि वो हाथ से निकल गया और दिल्ली की किसी अदालत में सरेंडर करने में कामयाब हो गया तो फिर यूपी पुलिस खाक छानती रह गई। इतने बड़े गैंगस्टर को पकड़ने के लिए चालीस टीमें और साढ़े सात हज़ार पुलिस कुछ नहीं कर पाई। आपको बता दें कि इसमें अभी तक तीन लोग मुठभेड़ में मारे जा चुके हैं। ये तीनों वो बदमाश है जो उस दिन घटना वाली रात आठ पुलिसकर्मियों को मौत की नींद सुलाने में शामिल थे।
और एक को गोली मार करके गिरफ्तार किया गया है। इसके अलावा और भी दो महिलाओं की गिरफ्तारी हुई है, एक शख्स की भी गिरफ्तारी हुई है, लेकिन असल में पुलिस ढूंढ रही है Vikas Dubey को, क्योंकि वही जो है मास्टरमाइंड है, वही सबसे बड़ा गैंगस्टर है और वही असल में हत्यारा है। देखते हैं पुलिस को कामयाबी मिलती है या जो है वो सरेंडर करने होने में कामयाब हो जाता है, क्योंकि एक बा, एक बात समझ में आ रही है, विकास बहुत होशियारी से चाल चल रहा है, किसी व्हीकल का इस्तेमाल नहीं कर रहा है, मोबाइल साथ में नहीं लिए हुए है और एनसीआर में इसलिए भागा हुआ है कि यहाँ पे नेशनल मीडिया का पूरा नेशनल मीडिया है, लिहाजा गिरफ्तार करना और गिरफ्तार करके एनकाउंटर करना कम से कम इस इलाके में मुश्किल है, क्योंकि मीडिया की वो नज़रों में है और इधर दिल्ली में सरेंडर की तैयारी। तो जो भी इसमें और अपडेट मिलेगा हम आपको बताएंगे। आप देखते रहिए हमारा digital channel InKhabar. Thank you.
InKhabar channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।